नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है astrolger सचिन सिक्का। देवगुरु बृहस्पति 4 सितंबर की शाम चार बजकर उनसठ मिनट पर लगभग मेष राशि में वक्री हो जाएंगे। 31 दिसंबर को गुरु जो है मार्गी हो जाएंगे। आपकी राशि पर वक्री गुरु का क्या प्रभाव पड़ने वाला है ये हम आपको बताएंगे। अच्छा प्रभाव है या बुरा प्रभाव है, जो भी होगा वो सच सच बताएंगे। आपकी कुंडली में गुरु और अन्य ग्रह किस प्रकार से बैठे हुए हैं ये सब कुछ इस पर भी निर्भर करेगा कि इस गोचर का आपको क्या परिणाम मिलने वाला है। गुरु सबसे बड़ा ग्रह है, गुरु शुभ ग्रह है, धनु और मीन राशि के स्वामी हैं। गुरु बुद्धि, ज्ञान, धर्म, संतान, शिक्षा, पति, सुख, समृद्धि की आदि खुशियों को दिखाता है और मंगल से उसकी मित्रता है और मंगल की ही राशि में जो है वक्री हो रहे हैं और राहु भी साथ में है तो चांडाल दोष भी बन रहा है। यानी वक्री होने का मतलब है अब गुरु जो है आपको जल्दी जल्दी रिजल्ट देंगे और उस जल्दबाजी में राहु अपनी टांग अड़ा देंगे। तो वक्री मतलब उल्टी चाल चलना, इस तरीके को हम कह सकते हैं। वक्री गुरु का शुभ परिणाम आपको कैसे मिल सकता है, क्या उपाय करने हैं, ये हम आपको आपकी राशि के अनुसार बताएंगे। मेष राशि में राहु का गुरु चांडाल दोष भी बन रहा है, जिसकी वजह से कुछ लोगों को शुभ और कुछ लोगों को अशुभ परिणाम भी मिल सकते हैं। अब आपको क्या मिलेगा ये जानना चाहते हैं तो हम आपको बताते हैं आपकी राशि के अनुसार। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि की। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, बेल आइकन के बटन को दबाया, फेसबुक इंस्टाग्राम पर हमें लाइक किया, सब्सक्राइब किया, तो हम आपके लिए लेकर आएंगे एक सरप्राइज गिफ्ट। अब आज का सवाल, आज का सवाल ये है कि जो भी लोग इसका सही उत्तर देंगे उसमें से एक लकी विनर को हम एक छोटा सा सरप्राइज गिफ्ट देंगे। आज का सवाल ये है कि अयोध्या में कौन से भगवान का मंदिर बन रहा है, अयोध्या में कौन से भगवान का मंदिर का निर्माण हो रहा है? इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर दीजिएगा। और एक अंतिम बात और यहाँ पर कहना चाहूँगा, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब हमारे भारत का चंद्रयान 3 चंद्रमा पर सुरक्षित और सही तरीके से उतर चुका है। तो आप सभी देशवासियों को इस बहुत बड़ी उपलब्धि की शुभकामनाएं। अब शुरुआत करते हैं तुला लग्न की। वैसे आप तुला राशि के हैं तो भी देख सकते हैं। तो तुला राशि या लग्न वालों के लिए बृहस्पति जो है तीसरे और छठे भाव के स्वामी हैं। बृहस्पति मेष राशि में सप्तम भाव में, जैसा कि आप इस कुंडली में देख रहे हैं, सप्तम भाव में वक्री हो रहे हैं। राहु पहले से वक्री हैं। अब एक चीज को समझ लीजिए, राहु जो है वो भी जल्द ही स्थान परिवर्तन करने वाले हैं। राहु जो है वो मीन राशि में जाने वाले हैं 30 अक्टूबर को। तो अब राहु ने मन बना लिया है कि मैं तो छठे भाव में जाने वाला हूं।
तो जाते जाते राहु ना वक्री गुरु के शुभ प्रभावों में प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे और यही प्रॉब्लम तुला राशि वालों को झेलनी पड़ेगी। पूरा वीडियो ध्यान से समझिएगा। 30 अक्टूबर तक राहु का और गुरु का चांडाल दोष बनेगा। 30 अक्टूबर के बाद राहु स्थान परिवर्तन कर लेंगे। सातवें घर में बड़े बदलाव लाएगा गुरु का वक्री होना, क्योंकि सातवें घर में वक्री हो रहे हैं। राहु जब तक छठे घर में नहीं चले जाते तब तक गुरुदेव राहु के अशुभ प्रभावों को झेलेंगे। आप भी झेलेंगे, गुरु भी झेलेंगे। मतलब ऐसा समझ लीजिए कि गुरु जो है वो साफ हैं, राहु कूड़ा करकट हैं। तो अब मान लीजिए आपकी आंख में एक छोटा सा तिनका भी पड़ जाए तो देखने में असुविधा होती है, आंख लाल हो जाती है। तो ऐसे ही समझ लें, राहु जो है बीच बीच में आपकी आंख में कोई ना कोई कंकड़ बनकर घुस जाएंगे, आपके शुभ कामों में टांग अड़ा देंगे। करियर को लेकर काफी बदलाव या बड़े डिसीजन लेने पड़ सकते हैं, क्योंकि दसवें घर से दसवां घर है सप्तम भाव। तो इस समय में आप अपने लिए या अपनी नौकरी में या व्यापार में जो कुछ मिलने वाला था वो अब देरी से मिलेगा। अब देखिए, आपकी नौकरी में कोई प्रमोशन होने वाला था, आपकी नौकरी में कोई आ, कोई चीज़ होने वाली थी जो अच्छी थी, अब वो विलंब से होगी। कोई नया ऑर्डर व्यापार में मिलने वाला था, कोई नया कुछ होने वाला था, व्यापार बड़ा करने वाले थे, नई डील करने वाले थे, सब कुछ टल जाएगा। सब कुछ धीमे धीमे होने होने वाला होगा, तेजी से कुछ नहीं होगा, या इतनी तेजी से हो जाएगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा, सोचने समझने का मौका भी नहीं लगेगा। तो किस्मत जो है अभी इतनी मेहरबान नहीं है, तो सब्र रखिएगा, जल्दबाजी मत दिखाइएगा। इस समय में अगर आप नौकरी या व्यापार में मिलने में कुछ आप सोच रहे थे कि मैं सीनियर से जाके बात करूं कि मेरी प्रमोशन कर दो, मेरी ये बात मान लो, तो ये सब मत करिएगा। जो जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। तो अभी वक्त नहीं है किसी चीज़ की बातचीत करने का, मामला बिगड़ भी सकता है। 30 अक्टूबर तक शांति से बैठे रहिए, जो जैसे कर रहे हैं वैसे करते रहिए। 30 अक्टूबर तक शुभ परिणाम आपके पक्ष में नहीं है। महिला पुरुष जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सुन लें। आप किसी पार्टनरशिप में हैं, किसी के साथ पार्टनरशिप कर रहे हैं तो लाभ होगा, क्योंकि गुरु की जो पांचवी दृष्टि है वो ग्यारहवें भाव पर पड़ रही है। लाभ तो होगा। अगर आप किसी व्यापार में हैं तो आपको वहां से प्रॉफिट तो हो जाएगा, कुछ ना कुछ पैसा कमा लेंगे या कोई बड़ी डील या बड़ा ऑर्डर ले लेंगे। लेकिन पार्टनरशिप में पैसा आपको मिल रहा है, लेकिन आ, क्या कहते हैं, केयरफुली रहना पड़ेगा।
मान लीजिए पार्टनरशिप में आपको पैसा मिल गया, आपने कोई मोटा पैसा कमा लिया और आपने उसके बाद आप निश्चिंत हो गए, आपने न दाएं देखा न बाएं देखा और अपने काम में लग गए, तो दिक्कतें पैदा हो जाएंगी। तो पार्टनरशिप में कहीं ना कहीं पैसा आएगा लेकिन दिक्कतें भी लेकर आएगा। अब पता चला कि पैसा आ गया, दो पार्टनर में लड़ाई हो गई कि हम ज्यादा रखेंगे कि तुम ज्यादा रखोगे, दोनों लोग आपस में लड़ गए। इस तरीके की चीजें भी हो सकती हैं, क्योंकि जिसके साथ आपकी पार्टनरशिप है उसका भी गुरु वक्री हो रहा होगा किसी ना किसी भाव में, राहु के साथ होगा किसी ना किसी भाव में। तो ध्यान रखने की जरूरत है पार्टनरशिप में। प्रॉफिट हो सकता है लेकिन प्रॉफिट के बाद लड़ाई भी हो सकती है, पार्टनरशिप टूट भी सकती है। पैसा बहुत कुछ करा देता है, पैसा मिलवाता भी है, पैसा तुड़वाता भी है। वक्री गुरु आपको सोचने और समझने का मौका नहीं देंगे। जो भी प्रभाव होगा वो अचानक से होगा, जो भी कुछ होगा अचानक से अच्छा, अचानक से बुरा, जो कुछ भी होगा ऐसे ही होगा। आप सोच समझ नहीं पाएंगे कि कब क्या कैसे हो गया। इसलिए हम आपको ये जानकारी पहले दे रहे हैं कि ठंडे दिमाग से सोच समझकर काम करिएगा। लाइफ पार्टनर के साथ आपकी दूरी बनेगी अगर आपकी शादी हो गई है। लाइफ पार्टनर से मिलने वाला जो सुख है उसमें कमी आएगी, लाइफ पार्टनर से मनमुटाव होगा, कई बार संबंध विच्छेद भी हो सकता है, यानी शादी टूट भी सकती है। ये वीडियो जब आप देखेंगे तो जन्म कुंडली में जो आपकी जन्म कुंडली, एक्चुअल जन्म कुंडली, उसमें बैठे हुए ग्रहों को, दशा को, अंतरदशा को भी देखें। अगर वहां पर आपकी ग्रहों की स्थिति खराब है तो सब कुछ झटपट होता चला जाएगा, लड़ाई झगड़े भी हो जाएंगे, तलाक भी हो जाएगा, वाद विवाद भी हो जाएगा। अगर वहां पर स्थिति अच्छी है तो कुछ वक्त लगेगा, आपको संभलने का मौका शायद मिल जाए। तो अपनी जन्म कुंडली को भी जरूर देखिएगा, सिर्फ गोचर के आधार पर ही किसी भी फैसले को मत करिएगा। तो यहाँ रिश्तों में दूरी हो रही है, लड़ाई हो, ऐसा भी हो सकता है। कामकाज के सिलसिले में दूरी हो सकती है। पता चले पति की नौकरी कहीं और लग गई, पति को ट्रांसफर हो गया, पति को कहीं और भेज दिया गया, या पत्नी को कहीं और भेज दिया गया कि आपको 3 महीने अमेरिका में रहना है या दूसरी जगह रहना है, दूसरी ब्रांच संभालनी है। ये किसी के भी साथ हो सकता है। पता चला किसी के घर में कोई तकलीफ हो गई तो आपकी पत्नी ने कहा हम मायके जा रहे हैं 2 महीने के लिए, हमारी माता जी को तकलीफ हो गई, वहां पे दिक्कत है, तो हम वहां रहेंगे 2 महीने, बीच बीच में आते जाते रहेंगे। तो दूरी पति पत्नी के बीच में किसी भी कारण से हो सकती है। कई बार गुस्सा हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाए, गुस्से में कोई घर छोड़कर चला जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो जिसका आपको बहुत ध्यान रखना होगा, लड़ना झगड़ना नहीं है। तो आपको अक्टूबर तक बहुत संभल कर अपने रिश्तों में रहना है। जिनका पहले से तलाक चल रहा है, मतलब तलाक की बात चल रही, कोर्ट कचहरी में तलाक की बातें हो गई, दो तीन साल से तलाक डेट पे डेट मिली जा रही थी, तलाक नहीं मिल रहा था, उनको अचानक से तलाक मिल सकता है। तो यानी परिणाम जल्दी मिल सकते हैं। जो लटकी हुई फाइल थी वो एकदम से जज साहब ने चलो हटाओ, तलाक दो, खत्म करो। अब तलाक में शुक्र को भी देखना होगा, तो अपनी जन्म कुंडली में शुक्र की स्थिति को भी देखिएगा। जिन लोगों की शादी तय हो चुकी है, अभी शादी तय हो गई है, रोका हो गया, रिंग सेरेमनी हो गई, अभी तो शादी की डेट अभी बाद में निकल निकली निकल गई है या निकालेंगे, लेकिन रिश्ता पक्का हो गया है, तो वो लोग भी सावधान रहें, रिश्तों में तकलीफ हो सकती है। दो नौ जोड़ों में बातचीत में, कम्युनिकेशन में दिक्कतें हो सकती हैं। कई बार अचानक से लोग आपके जीवन में आएंगे, एकदम से आपको खूब डील मिल जाएगी, कोई ईमेल आ जाएगा, कोई WhatsApp का मैसेज आ जाएगा, कोई बता देगा अरे भाई साहब हम हम आपके साथ इतना पैसा लगाने को तैयार हैं, आप बिजनेस करिए, अरे हम लगा रहे हैं, हम करेंगे आपके साथ। अचानक से लोग आपके आसपास आ जाएंगे, चलो चलो नया काम शुरू करते हैं, अरे हम करेंगे, हम पैसा दे रहे हैं, ये है वो है। तो ये सब भी हो सकता है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा संभलने की जरूरत होगी। हो सकता है कि मुसीबत आपको अपनी तरफ खींच रही हो। ग्यारहवें भाव पर दृष्टि होगी तो लक्ष्मी तेजी से आएगी और लक्ष्मी तेजी से जाएगी भी। तो ध्यान रखिएगा, एकदम से कई प्रलोभन वाले आपको मौके मिल सकते हैं। हो सकता है आप किसी कंपनी में नौकरी कर रहे हैं, एकदम से आपको कोई दूसरी कंपनी से ऑफर आ गया या किसी दोस्त ने बता दिया यहाँ पे तुम्हारा इतना पैकेज है, वहाँ पे इसका डबल दिलवा देंगे, चलो इसको छोड़ो वहाँ चलते। तो बिना सोचे समझे चले गए, पता चला दस पंद्रह दिन नौकरी की, वहाँ पे मन नहीं लगा, ये भी गई वो भी गई, या किसी ने आपको फंसा दिया, ट्रैप कर दिया, ऐसा भी हो सकता है। तो लक्ष्मी आएगी भी तेजी से और जाएगी भी तेजी से। कुछ लोग जो नौकरी में हैं वो अभी शांति रखें, नौकरी में व्यापार में जो भी हैं लोग अभी कुछ ऐसा ना करें जिसमें नयापन हो, जो है उसी को संभालने की कोशिश करें। जो भी तुला राशि के जातक या जातिका हैं, वक्री दृष्टि केतु पर भी पड़ेगी, क्योंकि केतु जो है लग्न में बैठे हुए हैं। तो ईश्वर की भक्ति में जितना आप मन लगाएंगे, जितना आप मंदिर जाएंगे, गुरुद्वारे जाएंगे, धर्म स्थान पर जाएंगे, उतना आपके लिए अच्छा है। योग, प्राणायाम, मेडिटेशन करेंगे। पराक्रम भाव पर दृष्टि होगी, यानी तीसरे भाव पर, तो सोशल नेटवर्क आपका बढ़ेगा। आपके आसपास बहुत सारे लोग आ जाएंगे जो आपकी झूठी सच्ची तारीफ करेंगे, लोगों से मिलना जुलना आपका बढ़ सकता है। कुछ लोग नौकरी छोड़कर व्यापार में जाने का फैसला भी ले सकते हैं। नौकरी छोड़कर व्यापार में कुछ लगेगा कि हम कुछ ज़्यादा अच्छा कर लेंगे। अंत में नौकरी भी गई और व्यापार भी नहीं चला और रह गए जीरो के जीरो। यानी कि जल्दबाजी में फैसले लेंगे, चलो छोड़ो नौकरी, कुछ नहीं हो रहा है, बॉस से बात नहीं बन रही। कई बार ऐसा होगा आप बॉस के पास गए, आपने बॉस से कहा मुझे चार दिन की छुट्टी चाहिए, बॉस ने कहा नहीं मिलेगी। आपने कहा ऐसी की तैसी क्यों नहीं मिलेगी, हमें तो चाहिए। बॉस ने कहा नहीं मिलेगी। आपने कहा हम नौकरी छोड़ देंगे, अगर नहीं नौकरी दोगे, अगर छुट्टी नहीं दोगे तो हम नौकरी छोड़ देंगे। तो बॉस कहेगा जाओ छोड़ दो। या कई बार ऐसा होगा, आप छुट्टी मांगने गए, आपको दस दिन की छुट्टी चाहिए थी, छुट्टी नहीं मिली, तो आप कह रहे ये तो बेकार कंपनी है। एक ओवर कॉन्फिडेंस आता है, अरे हमें तो कल दूसरी नई नौकरी मिल जाएगी, छोड़ो इस नौकरी को, अरे हमारे लिए तो दस नौकरी तैयार है। एक दोस्त से बात करेंगे, भाई कोई नौकरी है? अरे भैया तुम हमारे लिए तो जान हाजिर, दस नौकरी तैयार है। तो ऐसे ही सब गोलमोल होगा, आप इधर रिजाइन डालेंगे, ये नौकरी भी गई, उधर से भी कुछ नहीं मिला, अचानक में जीरो रह गए। तो ये सारे जो सरकमटेंसेस हैं आपके साथ हो सकते हैं, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, संभल कर रहिएगा। अब बहुत ज़्यादा आतुर मत हो जाएगा, बहुत ज़्यादा साहस मत दिखाइएगा, अरे मैं तो सुपर हीरो हूँ, मैं तो सुपर वुमेन हूँ, मैं तो कुछ भी कर सकती हूँ। तो संभलना है यहाँ पर। भाई बहन से शांत मन से बातचीत करें, भाई बहन से किसी भी बात को लेकर उलझे नहीं, भाई बहन के साथ कोई पार्टनरशिप ना करें नौकरी और व्यापार की। अपने लाइफ पार्टनर और अपने भाई बहन के बीच में अगर कोई व्यापार चल रहा है तो वहां पर भी सावधानी रखें, दिक्कतें आ सकती है। हो सकता है आपकी पत्नी और आपके बड़े या छोटे भाई आपस में एक ही कंपनी में काम करते हो, खुद की कंपनी हो, दोनों पार्टनर है बिजनेस में, तो आपकी पत्नी या आपके पति और आपके जो भाई हैं उनसे दिक्कत हो सकती है। मान लीजिए ऐसे है, एक पति है, पति का एक भाई है और पति की जो पत्नी है, यानी देवर और भाभी आपस में व्यापार कर रहे हैं, तो देवर और भाभी के रिश्ते में खटास आ सकती है, क्योंकि पार्टनरशिप का रिश्ता बन रहा है। और पत्नी जो है वो तुला, आप तुला राशि के हैं, अगर आपकी पत्नी भी हो सकती है, आपके क्या कहते हैं पति भी हो सकते हैं। हो सकता है कोई व्यक्ति, कोई जीजा जी अपने साले के साथ काम कर रहे हो तो उनसे लड़ाई झगड़ा हो जाए, ऐसा भी संभव है। छठा भाव गुरु का है, तो रोग, कर्जा और सेहत और पेट संबंधी समस्याएं बढ़ सकती हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, मेंटल स्ट्रेस बढ़ सकता है और आ, क्या कहते हैं, आ, आप अपने आप को बड़ा हाई फाई दिखाने की कोशिश करेंगे जिसमें आप फेल हो सकते हैं। लोन या कर्जा बिल्कुल भी ना लें, अगर ज़रूरत नहीं है तो ना लें, कोशिश करेंगे तो मिल जरूर जाएगा, लेकिन उसको सही जगह पे ही इन्वेस्ट करिएगा। शत्रु कुछ घटेंगे भी और कुछ शत्रु बढ़ेंगे भी, यहाँ मिला जुला रहेगा शत्रु के मामले में मामला। कई बार आपकी लाइफ ही आपकी शत्रु बन जाती है, आपके आसपास के लोग ही आपके शत्रु बन जाएंगे। कई बार आपकी लाइफ में जो आदमी मिलेगा उसी से हर दूसरे आदमी से आपकी लड़ाई हो जाएगी, यहाँ पर ऐसा भी देखा गया है। तीस अक्टूबर के बाद आपको अनेक शुभ परिणाम मिलेंगे, लेकिन तीस अक्टूबर तक आपको संभलना होगा। गुरु की पूजा करें, महादेव की पूजा करें, गुरुदेव के मंत्रों का जाप करें, महालक्ष्मी के मंत्र का जाप करें, केसर वाले मीठे चावल बनाकर अपने धर्म स्थान पर दान दें, लोगों में डोनेट करें, तो बहुत अच्छा रहेगा। आप ये हर गुरुवार को करें।
जो चावल बनाएं, उसमें चीनी डालें, बढ़िया मीठे चावल बनाएं और गुरुवार के दिन केसर वाले चावल भक्तों में डोनेट करें या भगवान को भोग लगाएं मंदिर जाकर, तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल क्या बात निकली? ओवरऑल बात ये निकली कि सप्तम भाव में गुरु का वक्री होना आपके लिए जल्दी जल्दी परिणाम लेकर आएगा। वो परिणाम अच्छे हो या बुरे हो, आप परेशान हो सकते हैं। तो हमें अपने भाई बहन से रिश्ते बहुत अच्छे रखने हैं। अगर इस दौरान आप अपने भाई बहन के घर कम से कम जाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ज़्यादा उनके घर ना जाइएगा, तो ये दूरी बना के रखिए, कम बात करिएगा, बस थोड़े दिन की बात है। तीस अक्टूबर के बाद खूब गले मिलकर बात करिएगा। पति पत्नी के बीच में तनाव हो सकता है, पार्टनरशिप में तनाव हो सकता है, हमें ओवर कॉन्फिडेंस आ सकता है कि हम सब कुछ कर लेंगे और अंत में हम कुछ ना कर पाएँ। हम किसी के कहने पर, किसी के सुनने पर अपनी नौकरी छोड़ दें, नौकरी छोड़कर व्यापार में चले जाएं या कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट कर दें, ये सब गलतियां आपसे हो सकती हैं। हम अपने साहस को पहचाने नहीं और अपने साहस, जो हमारा साहस है वही हमारा दुश्मन बन गया। ओवर कॉन्फिडेंस कहते हैं ना, हमेशा आदमी को ले डूबता है, तो ओवर कॉन्फिडेंस यहाँ पर आपको ले डूब सकता है। पैसा आएगा क्योंकि ग्यारहवें भाव पर दृष्टि है, लेकिन पैसा आने का मतलब ये नहीं है कि पैसा आया तो टिका रहेगा। आप कोई दूसरी गलती करके उस पैसे को गंवा भी सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सावधानी रखनी होगी पैसे को बचाने के मामले में भी। पति पत्नी के बीच में रिश्ते खटपट वाले हो सकते हैं, दूरी हो सकती है, बहुत कुछ हो सकता है। तो गुरुदेव की कृपा बनी रहे, इसलिए मंदिर जाकर भगवान के दर्शन करें, पीले चावल चढ़ाएं, यानी केसर वाले मीठे चावल भगवान को अर्पण करें, तो आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तीस अक्टूबर के बाद आपको फिर शुभ परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। तीस अक्टूबर तक आपको थोड़ी सी ज़्यादा सावधानी रखनी होगी। योग, मेडिटेशन, प्राणायाम भी आप कर सकते हैं। अब आप समझ गए हैं इस पूरी वीडियो को, तो अब आप ध्यान से रहिएगा। अब रही बात कुछ जो छात्र छात्राएं हैं, बच्चे हैं, जिनकी बात हम करें अगर, तो उनको भी तकलीफें आ सकती हैं, क्योंकि गुरु ज्ञान का भी कारक ग्रह है। तो कहीं ना कहीं बच्चे चोटिल हो जाएं, मन ना लगे, बीमार हो जाएं, ऐसी हो सकती है। बच्चे क्या कहते हैं, माता पिता से आर्गूमेंट करने लगे, ऐसा भी हो सकता है। यहाँ पर ध्यान रखने की सभी को आवश्यकता होगी। फिर जब तीस अक्टूबर के बाद राहु यहाँ से चले जाएंगे तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। गुरुदेव यहाँ पर फिर बढ़िया परिणाम, शानदार परिणाम देना शुरू कर देंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा ये बताइएगा कमेंट बॉक्स में, आप लिखिएगा अपनी सलाह को, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन की बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।